Kinnari's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम आम और साबूदाना स्टार्च में से मैंगो बोबा ड्रिंक बनाएँगे। ये एक बहुत ही यूनिक सा ड्रिंक है जो बच्चों से लेके बड़े तक बेहद पसंद करते हैं। ये ड्रिंक टेस्ट में बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब होता है। boba pearl drink या boba tea आजकल बच्चों और कॉलेजियंस में बहुत ट्रेंडिंग है। आइए देखते हैं मैंगो बोबा ड्रिंक किस तरह से बनाते हैं। आज मैं mango flavoured boba pearl drink बता रही हूँ, पर आप इसे सीजनल फ्रूट के अनुसार कोई भी फ्लेवर के बना सकते हैं, जैसे कि जामुन, blueberry, plum. Mango boba drink बनाने के लिए एक पैन के अंदर आम का रस लेंगे। यहाँ हमने दो केसर आम का रस निकाल कर लिया हुआ है। अब हम पैन में एक चौथाई कप आम रस डालेंगे। आम रस के अंदर हमें tapioca Starch मिलाना है। यहाँ मैंने पैकेट वाला tapioca Starch लिया है। इसमें से हम दो दो चम्मच स्टार्च को आम रस के अंदर मिलाएँगे। ये स्टार्च बहुत ही फाइन पाउडर होता है, इसलिए मिलाते वक्त बहुत ही सावधानी से मिलाए जिससे वो आसपास उड़े नहीं। आप देख सकते हैं स्टार्च मिलाते वक्त गैस हमने बंद रखा है। आम रस बनाने के लिए चाहे तो आप आम के छिलके उतारकर उन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर मिक्सर जार में जूस बना सकते हैं, या फिर आम को घोलकर उसमें से रस निकालकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस तरीके से भी आप आम का रस बना सकते हैं बना ले। इनमें से किसी भी तरीके से आप आम का रस बनाकर तैयार कर ले। फिर से दो तीन चम्मच स्टार्च डालकर मिला लेंगे। आधा कप स्टार्च में से हमने एक चौथाई कप स्टार्च को इस्तेमाल कर लिया है। अभी हम गैस ऑन करके एक आध मिनट तक मिक्सर पैन को चिपकने तक पकाएँगे। ध्यान रहे इसे एक मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना। गरम करने से आमरस में रहा मॉइस्चर रिड्यूस हो जाता है और हल्का सा गाढ़ा हो जाता है। गैस का स्विच बंद कर लेंगे। पैन को थोड़ा ऊपर उठा के चलाएँगे जिससे ये मिक्सर ज़्यादा ना पक सके। मिक्सर को स्टील की प्लेट में निकाल लेंगे। इसके अंदर हम बाकी बचे हुए tapioca Starch को थोड़ा-थोड़ा डालकर मिलाएँगे। अभी ये मिक्सर काफी गर्म और स्टिकी है, इसलिए हाथों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। दो चम्मच के करीब tapioca Starch डालकर मिला लेंगे। स्टार्च को हमने अच्छे से मिला लिया है। कप में रहा बाकी का स्टार्च डालकर मिला लेंगे। आप देख सकते हैं मैंगो डो बहुत ही स्मूथ बना है। लास्ट में इस थोड़े बचे हुए स्टार्च को भी मिला लेंगे। एक बहुत ही बढ़िया स्मूथ मैंगो डो बनकर तैयार है।
Mango boba pearl बनाने के लिए डो की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ही परफेक्ट है। इस डो में से रोल बनाकर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और उनमें से हम पर्ल साइज के boba बनाएंगे। इनमें से हम एक लुआ लेके हाथों के बीच में गोल गोल घुमाते हुए पर्ल साइज का boba बनाएंगे। ध्यान रहे इसमें क्रैक बिल्कुल भी ना आए। साबूदाना स्टार्च बहुत ही जल्दी से ड्राई हो जाता है। boba बनाते वक्त अगर ये हल्का सा भी ड्राई लगे तो आप मेजरिंग कप के अंदर चिपके हुए आम रस का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक एक करके हमने सारे क्रैक फ्री boba बॉल बना लिए हैं। boba पर्ल की साइज आप अपने हिसाब से छोटी या बड़ी रख सकते हैं। Mango boba पर्ल बनकर तैयार है। अब हम गर्म पानी में इन्हें उबालेंगे। स्टील के बर्तन के अंदर हमने दो से तीन ग्लास पानी गर्म करने के लिए रखा है। इन्हें हम गर्म पानी में उबलने के लिए डालेंगे। गर्म पानी में डालते ही हम चम्मच से चलाएंगे, जिससे वो बर्तन के तले से चिपक न जाए। थोड़ी ही देर में मैंगो पर्ल एक एक करके ऊपर आ जाएंगे। लगभग 30 से 40 सेकंड तक पानी के अंदर उबलने देंगे और उसके बाद हम boba को बाहर निकाल देंगे। इन्हें हम जाली वाले बर्तन के अंदर निकालकर कांच के बाउल में रख लेंगे। गरम गरम boba के ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे। boba आपस में चिपक न जाए, इसके लिए हम थोड़ा सा ठंडा पानी ऊपर से डालेंगे। लगभग पाँच मिनट के बाद हम boba में रहा सारा पानी निकाल लेंगे। इन्हें एक बाउल में निकालकर थोड़ी सी चाशनी से कोट कर लेंगे। इससे ये काफी मीठे और टेस्टी लगते हैं। हमने लगभग दो से तीन टेबलस्पून चाशनी का इस्तेमाल किया है। boba को थोड़ी देर चाशनी के अंदर डुबा कर रखेंगे। अब हम बनाते हैं मैंगो milkshake. मिक्सर जार के अंदर आम का रस लेंगे, साथ में हम ठंडा दूध डालेंगे। हमने डेढ़ कप केसर आम का रस लिया है। दूध हमने लिया है एक कप। मैंगो की मिठास को और एनहेंस करने के लिए थोड़ी सी शक्कर डालेंगे। मैंने यहाँ दो चम्मच शक्कर ली है, आप मीठा अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मिक्सर चालू करके इसे हम मिला लेंगे। ये देखिए milkshake बनकर तैयार है। milkshake को और पतला करने के लिए आप दूध या फिर बर्फ का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर ठंडा करने के लिए रखेंगे। मैंगो milkshake बनाने के लिए हमें आमरस और दूध को ठंडा ही लेना है। अब हम Mango Boba Drink को असेंबल करेंगे। एक बड़े से जार के अंदर मैंगो boba डालेंगे। इस ड्रिंक को आप मीडियम साइज के ग्लास के अंदर भी सर्व कर सकते हैं। घर परिवार और मेहमानों को बनाकर जरूर से पिलाएं। आशा करती हूँ Mango Boba Drink की यूनिक सी ये रेसिपी आपको जरूर से पसंद आएगी। साथ में डालेंगे आठ से दस आइस क्यूब्स। गर्मियों में ठंडा ठंडा Mango Boba Drink पीने का मजा ही कुछ और है। गर्मियों में कुछ हटकर बनाना है तो Mango Boba Drink जरूर से बनाएं।
ऊपर से मैंगो milkshake डालकर जार को भर लेंगे। चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे, जिससे boba pearls milkshake में पूरे ग्लास में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। तो तैयार है ठंडा ठंडा mango flavoured boba pearl drink. इसे आप ग्लास में फैंसी स्ट्रॉ के साथ सर्व करें, साथ में स्पून भी रखें। इस ड्रिंक को आप एंजॉय करें और साथ में चुई boba पर्ल का भी मजा लें। ऐसी नई नई रेसिपीज के लिए Kinnari's Kitchen को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।